नमस्कार दोस्तो हमारी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो अगर आप लोगों ने अब तक हमारी यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीस सस्क्राइब जरूर करें और सस्क्राइब करने के पस साथ बैल आइकान पर कलिक करके नोटिफिकेश कोन कर ले ताकि हम जो भी वीडियो अप्लोड करें आपको आसानी से मिल जाए दोस्तों आज हम आपको बताएंगे को कैसे स्टार डेल्टा कनेक्शन करते हैं मैंने हाल ही में दो वीडियो बनाये थे जिसमें बताया था कि इंडेक्शन मोटर के अंदर से 6 तार बाहर निकलते हैं एक तो डबल डेल्टा का मैंने बताया था डबल पैरलर कनेक्शन में 6 तार निकाले थे और एक था 6 पैरलर का तो उसमें 6 तार ये निकाले थे एवन, एटू, बीवन, बीटू, सीवन, सीटू ये 6 तार मोटर के बाहर निकलते हैं फिर उसको स्टार डेल्टा किया जाता है ठीक है तो ये कंपनी के मोटर होती है कंपनी में जो लगाए जाती है और बड़ी मोटर होती है 10 हच पी से लेके 50 या 50 से लेके फिर उपर तक ठी तो इनके अंदर कुछ इस तरह से पिने बने होती हैं जैसे कि एक पिनी ये हो गई ठीक है और एक पिनी ये हो गई एक पिन दोस तो ये वाली हो गई एक पिनी ये हो गई ठीक है तो माल लीजिए मोटर के अंदर ये छे पिन निकल के आ गई है अब पिन का नाम मैं बना देता हूँ यहाँ पिन का नाम है अब इसके स्टार में बताता हूँ पहले आपको स्टार में बताता हूँ पहले है पहले है तो स्टार में क्या होगा कि दोस्तों जो स्टू है एट्ट्व है और बिद्ट्व है ठीक है वन वन छोड़ देना आपको A1, B1, C1 छोड़ देना A1, B1, C1 यह तीन तारे आपको छोड़ देनी है और C2, A2, B2 ठीक है? यह बहुल सकते हो A2, B2, C2 इन तीनों को पकड़ लेना है इन तीनों को पकड़ लेना है और एक कर देना है S1 कर देना है अब एक करने के बाद यह बन जाता है नूटल पॉइंट इस साइड का और यहाँ पर देते हैं तीन फेज A1, B1, C1 में तो यह हो जाता है स्टार कनेक्शन अब बात करते हैं डेल्टा गी तो डेल्टा में इस तरह से करते हैं तो वही पिन है यह A1, B1, C1 ठीक है A2, B2, C2 अब इसका हम डेल्टा में ऐसे करते हैं कि जो C1 है वो B2 के साथ जोड देते हैं ठीक है C1, B2 के साथ B1, A2 के साथ A1, C2 के साथ अब यह ती तारे हो गई 1, 2, 3 यह तीन फेस हो गई यह हो गई आपका डेल्टा कनेक्शन बस इतना सा काम है तो यह छोटी सी वीडियो है दोस्तों अगर पसंद आयो तो लाइक करिए दोस्तों में सेयर करिए चैनल को सब्सक्राब करिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ जय हिन जय भारत